ओम साई राम, her her mahadev. आज का साई संदेश। जब हमारी भावना सच्ची होती है और हमारे कर्म अच्छे होते हैं तो हमें कुछ भी साबित करने की ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि सत्य को साबित नहीं किया जाता। सत्य खुद ही प्रत्यक्ष रूप लेकर सामने आ जाता है। इसलिए अगर आपने कुछ भी गलत नहीं किया है तो आपको चिंता और फिक्र करने की ज़रूरत ही नहीं है। आप निस्वार्थ भाव से अपना कर्म करते रहिए। वक्त सबका बदलता है, किसी का जल्दी बदल जाता है तो किसी का थोड़े देर से बदलता है, लेकिन बदलता ज़रूर है। और वक्त का परिवर्तन होना तय है, निश्चित है, वो हर हाल में होकर रहेगा। आपने जो भी अच्छे कर्म किए हैं, जो भी नेक कर्म किए हैं, तो आपका उनका फल आपको ज़रूर मिलेगा और बहुत जल्द मिलेगा। तो इसलिए इंसान को जीवन में चिंतित नहीं होना चाहिए, क्योंकि कभी-कभी जीवन हमें इतना रुलाता है कि हम ज़िंदगी से ही मायूस हो जाते हैं। लेकिन इंसान को खुद पर विश्वास रखना चाहिए, उस मालिक पर विश्वास रखना चाहिए जो मुसीबत और परेशानी देता है, वो उससे लड़ने की हिम्मत भी देता है। और जिसने आज तक हमें संभाला है, आगे भी वही संभालेगा। इसलिए जीवन में हमेशा खुश रहिए। खुश रहने का कोई ना कोई कारण ढूंढते रहिए, क्योंकि आपको दुख देने के लिए परेशानियाँ आपको खुद ब खुद ढूंढ लेंगी। और मत करते रहिए अच्छे वक्त का इंतज़ार, क्योंकि ये वक्त ही नहीं गुजर रहा, इस वक्त के साथ साथ हमारा जीवन भी कम हो रहा है। इसलिए जीवन में जितना हो सके प्रसन्न रहने की कोशिश कीजिए। छोटी छोटी खुशियों को जीवन में अनुभव कीजिए, अपनों के साथ समय बिताइए, क्योंकि जो ये छोटे छोटे खुशी के पल हैं, ये अगर एक बार वक्त हमारे हाथ से गुजर गया तो फिर कभी लौट कर नहीं आएंगे, सिर्फ और सिर्फ यादें बनकर रह जाएंगे। इसलिए जीवन जैसा चल रहा है उसे चलने दीजिए, क्योंकि जिसे हम बदल नहीं सकते उसे हमें स्वीकार कर लेना चाहिए। लेकिन अगर आपको खुद पर विश्वास है कि आपने कहीं कुछ भी गलत नहीं किया है, तो आपके साथ जीवन में कभी गलत हो भी नहीं सकता। सच्चाई के रास्ते पर चलने वालों की नाव डगमगाती ज़रूर है, लेकिन डूबती कभी नहीं, क्योंकि आपकी नाव खुद भगवान चलाते हैं। जब भगवान आपके साथ हैं तो आपको किसी और के साथ की ज़रूरत ही नहीं है। तो अब चिंता और फिक्र करना छोड़ दो, क्योंकि वक्त बहुत जल्द बदलने वाला है। मैं जानता हूँ कि किसी किसी बच्चे को तो जीवन भर परीक्षाओं से गुजरना पड़ता है, पूरा जीवन कम बढ़ जाता है, लेकिन हमारे इम्तिहान ख़त्म नहीं होते। लेकिन हमें अपने दुखों के लिए कभी किसी और को ज़िम्मेदार नहीं ठहराना चाहिए, क्योंकि कोई हमारे दुखों का ज़िम्मेदार नहीं होता। हम खुद अपने दुख सुख का ज़िम्मेदार होते हैं। जो हमें दुख मिलते हैं, वो हमारे बुरे कर्मों का फल है, और जो हमारे जीवन में सुख आते हैं, वो हमारे अच्छे कर्मों का फल है। लेकिन हर इंसान के जीवन में अच्छे पल ज़रूर आते हैं, क्योंकि वक्त सदा एक जैसा नहीं रहता। अगर आज बुरा है तो कल अच्छा भी ज़रूर आएगा और बहुत जल्द आएगा। लेकिन आप इस बुरे समय को धैर्य से सहन कीजिए, सब कुछ बर्दाश्त कीजिए, क्योंकि भगवान ने आपको इस काबिल बनाया है कि आप बहुत कुछ सहन कर सकते हो। और अपना कर्म करते रहिए तो बहुत जल्द आपका वक्त ज़रूर बदलेगा, क्योंकि भगवान आपके साथ हैं। और जो लोग सच्चे होते हैं उन्हें थोड़ा कठिन परीक्षाओं से गुजरना पड़ता है, क्योंकि आप बाबा के सबसे प्यारे और ख़ास बच्चे होते हैं। कुछ लोग ही ऐसे होते हैं जिन्हें जीवन में बहुत कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है, लेकिन वो लोग बहुत ख़ास होते हैं। उनका जीवन में जितनी कठिन परीक्षा भगवान लेते हैं, उतनी ही शानदार सफलता भी देते हैं। ये जीवन बहुत अनमोल है और बहुत भाग्य से हमें मिला है। जिन बच्चों को भगवान बहुत कठिन परीक्षाओं से गुजारते हैं, वो उनके बहुत ही खास और प्यारे बच्चे होते हैं। वरना आम जन जीवन जी ही रहा है, लेकिन जो लोग बहुत खास होते हैं, जो बहुत प्यारे होते हैं, उनके जीवन में ही परेशानियाँ, कठिनाइयाँ बहुत ज़्यादा आती हैं। लेकिन आज हर इंसान अपने जीवन की जंग लड़ रहा है। सुख को पाना हर कोई चाहता है, दुख का अनुभव हर किसी के पास है। आज इंसान इस कदर अपने इस जाल में उलझ चुका है कि जितना हो जाए तब भी उसे संतुष्टि नहीं होती, तब भी उसे कभी सुकून नहीं मिलता। तो ऐसे धन से किसी को क्या प्रयोजन हो सकता है? लेकिन दूसरी तरफ वही एक इंसान ऐसा भी है जिसे जो भी रूखी सूखी मिलती है उसी में वो सब्र करता है, संतोष करता है और उस मालिक का नाम जाप करता है, तो उससे बड़ा धनवान इस दुनिया में कोई नहीं है। इसलिए अगर आपके पास धन नहीं है तो खुद को गरीब कभी मत समझें, क्योंकि धन से अमीर दुनिया हो सकती है, लेकिन दिल की अमीरी बाबा किसी किसी को देते हैं। तो बहुत जल्द सब कुछ बदल जाएगा। सदा खुश रहो, सदा जपते रहो। ओम साई राम, her her mahadev.